तो चलो देखते हैं if statement कैसे यूज़ होता है C प्रोग्रामिंग में। तो एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। तो चलो लेट्स से मुझे एज चेक करना है, बराबर। तो एज मैं कैसे चेक करूँगा, एक वेरिएबल लेता हूँ इंट एज, बराबर, और उसमें यूज़र को बोलता हूँ भाई वेरिएबल में वैल्यू डाल दो। तो यूज़र के लिए एक मैसेज डिस्प्ले करते हैं। सबसे पहले मैं यूज़र से इनपुट लूँगा कि enter age, okay, enter age, और उसके बाद जो भी यूज़र डालने वाला है वैल्यू, हम क्या करेंगे उसको परसेंट डी, क्योंकि इंटीजर है, और इसको एड्रेस में डालेंगे। किसके एड्रेस में डालेंगे, एज वेरिएबल के एड्रेस में। मतलब अब तक हमारा क्या हो गया कि यूज़र ने एक एंटर किया नंबर, स्कैनएफ ने उसको क्या किया, एज के एड्रेस में डाल दिया। मतलब मेमोरी में जहाँ पे भी एज वेरिएबल लोग एलोकेट हुआ है उसके लिए मेमोरी, वहाँ पर ये स्टोर हो गया हमारा वैल्यू। ओके, तो हम अब एज वैल्यू कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, अगर ये 18 से ऊपर है इसका एज, तो I can say कि आप वोटिंग कर सकते हो और यू कैन ड्राइव, कुछ भी कंडीशन डाल सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर तो 18 साल के बाद ड्राइविंग का लाइसेंस मिलता है। तो ड्राइविंग का लिखते हैं if, if age is greater than और इक्वल टू 18, तो ये ग्रेटर देन और इक्वल टू हो सकता है। यहाँ पर आप ये इसको कंपेयर ऑपरेटर्स बोलते हैं, relation operator, less than equal to भी होता है, मैं दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो लेस देन और इक्वल टू भी होता है, उसके बाद सिर्फ लेस देन होता है, ग्रेटर देन होता है, नॉट इक्वल टू होता है, और अगर इक्वल इक्वल दोनों इक्वल है या चेक करने के लिए दो, दो बार इक्वल टू आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये रिलेशनल ऑपरेटर्स बोला जाता है इसको, ठीक है, ओके। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इसको ये रिलेशनल ऑपरेटर को मैं यहाँ पे साइड में लिखता हूँ, ठीक है। तो या फिर इसको हटा देता हूँ अभी के लिए, आपको पता चल गया। तो अभी क्या होगा मेरा, इसको मैं एक मैसेज दे दूंगा, अगर ये 18 से ऊपर है, बराबर 18 से ऊपर है, तो मैं इसको एक मैसेज दे दूंगा you can drive, you can drive, ठीक है। देखते हैं इसको रन करके, सेव एंड रन।
तो इसने एक ओके इनपुट मांगेगा क्योंकि स्कैनएफ है। तो लेट से आई एंटर 19, ओके मैसेज आया। जैसे ही 19 है तो यू कैन ड्राइव मतलब ये कंडीशन ट्रू हो गया, इफ़ के अंदर का कंडीशन ट्रू हो गया। और जब ये कंडीशन इसके अंदर का ट्रू हो जाएगा ना, तभी ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा उसके अंदर का, क्योंकि ये करली ब्रेस के अंदर तभी जाएगा, ये वाले ब्रेस के अंदर तभी जाएगा जब ये कंडीशन ट्रू होगा। अब कंडीशन ट्रू मतलब क्या, ग्रेट एज की वैल्यू क्या है, मैंने कितनी डाली थी 19, 19 यहाँ पे आ जाएगा एज की जगह पे, यहाँ पे ऐसे 19 आएगा क्योंकि एज की वैल्यू मैंने 19 डाली थी। 19 is greटर देन इक्वल टू 18 है क्या, हाँ है, क्योंकि 19 बड़ा है 18 से, बराबर। तो कंडीशन ट्रू हो गई, ट्रू हो गई तो अंदर आएगा, बराबर। तो मान लो मैं फिर से रन करता हूँ, अब इस बार इक्वल टू के लिए भी ग्रेटर देन और इक्वल टू डाला है हमने, बराबर। तो ये इक्वल टू के लिए भी ट्रू होना चाहिए, इक्वल डालता हूँ मैं, यू कैन ड्राइव, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, फिर से रन करता हूँ और इसको लेस डालते हैं, 17। 17 के लिए क्या होता है देखते हैं। तो 17 के लिए कुछ नहीं हुआ, मैसेज वगैरह कुछ नहीं आया, ये कुछ तो और आया है, बराबर। मतलब 17 के लिए ये ऊपर का ही एज इट इज़ आया है, मतलब 17 के लिए कुछ हुआ ही नहीं, डायरेक्टली बाहर आ गया। तो ये कंडीशन में अगर जाता नहीं है तो ये यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो गया, तो ये इसके अंदर नहीं गया, ये डायरेक्टली नेक्स्ट स्टेटमेंट आ गया, रिटर्न 0, मतलब प्रोग्राम खत्म हो गया, कुछ किया ही नहीं हमने। अगर सत्रह अठारह से कम है तो ठीक है। तो कुछ करना है तो हम उसको एल्स में डाल देते हैं। तो एल्स में डालने के लिए मैं एक मैसेज करता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर उसको बोलता हूँ कि 18 से ऊपर नहीं हो या फिर 18 इज इक्वल टू हो, तो don't drive, don't drive at, अभी ड्राइव मत करो, ठीक है, ओके। प्लीज़, प्लीज़ भी बोलते हैं, please don't drive at, okay. So let's see, अब डाल के देखते हैं इसको सेव करके। सो ये यहाँ पर अब 17 डालता हूँ मैं, प्लीज़ डोंट ड्राइव एट आ गया। मतलब क्या है, ये अगर ये इफ़ का कंडीशन नहीं होता है, इफ़ में नहीं जाता है तो एल्स में जाएगा हमेशा। 18 से छोटी वैल्यू कुछ भी हो तो ये हमेशा एल्स में जाएगा, बराबर। तो मान लो मुझे एक और कंडीशन है मेरे पास, बराबर। तो मुझे मान लो क्या करना है कि उसका ग्रेटर देन उसका एज है 0, बराबर। तो let's say, let's make it funny little bit. तो यहाँ पर एक और कंडीशन डालना है तो आप एल्स इफ यूज़ करते हो, कर सकते हो। इफ एज 0 है, मतलब एज 0 मतलब कब होता है, अभी अभी बॉर्न हुआ है, बराबर। प्रिंटफ यहाँ पर लिखता हूँ you just born, you are just born, ओके, तो जल्दबाजी मत करो, यू आर जस्ट बॉर्न, ठीक है। तो इसको मैं करता हूँ रन और यहाँ पर ज़ीरो डाल के देखते हैं एज क्या आता है। यू आर जस्ट बॉर्न आ गया, ठीक है। ओके, मतलब अगर इफ़ में नहीं गया तो एल्स इफ में जाएगा, चेक करेगा, मतलब जाएगा नहीं, इफ, इफ का चेक करेगा, अगर कंडीशन ट्रू हुआ तो ठीक है अंदर जाएगा, अगर इफ में गया तो ये नीचे सारे स्किप करेगा, कहीं पे भी नहीं जाएगा ये, बराबर। अगर इफ में नहीं गया तो एल्स इफ चेक करेगा, एल्स इफ में नहीं गया तो एल्स में गया। अगर ऊपर किसी में भी नहीं जाता है, ऐसे कितने भी एल्स इफ आप डाल, डाल सकते हो। मान लो एक और डालता हूँ मैं, else if, else if age is less than zero डालता हूँ, चलो लेस देन ज़ीरो, और यहाँ पर एक स्टेटमेंट लिखते हैं, you are about to born, you are not born yet, you are not born yet, अभी आप पैदा नहीं हुए, ठीक है। तो इसको मैं अगर रन करता हूँ और लेस देन ज़ीरो मतलब माइनस टू डालता हूँ तो you are not born yet, बराबर। तो डायरेक्टली यहाँ पर गया ये, मतलब क्या इसने पहले ये चेक किया नहीं हुआ, ये चेक किया नहीं हुआ, इसमें कंडीशन ट्रू हो गया तो इसके अंदर का इसने प्रिंट किया, बराबर। तो हमेशा ध्यान में रखो फ्लो कैसे होता है, सारे स्टेटमेंट्स ये चेक करेगा, एल्स if else if वाले किसी भी एक में जाता है तो वो डायरेक्टली करेगा और एल्स में नहीं जाएगा, और रिटर्न ज़ीरो, एल्स में नहीं जाएगा। अगर इफ़ वाले किसी भी इफ़ वाले ये तीनों में से कहीं पे भी जाता है, अंदर का एग्जीक्यूट होता है, कोई भी कंडीशन ट्रू होता है तो एल्स में नहीं जाएगा। अगर ये तीनों के तीनों ट्रू नहीं होते हैं, उसके अंदर नहीं जाता है, तभी एल्स में जाएगा। तो एल्स में देखो कब जाता है, इस तरीके से फ्लो होता है इसका, ठीक है। तो अगर कुछ भी ट्रू नहीं हुआ, और ऐसे एल्स इफ कितने कंडीशन डाल सकते हैं, एल्स if else if करके जितने चाहे आप डाल सकते हो, उसको कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। Okay, so this is the flow of if else, इस तरीके से यूज़ होता है। मतलब आपको एक से ज़्यादा कंडीशंस चेक करने हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।